हेलो दोस्तों हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम एक नई सीरीज़ लेकर के आ रहे हैं जो Himachal Pradesh public service commission के जितने भी एग्ज़ाम होते हैं एच पी पी एस सी के, उसके लिए जो है उसमें चाहे वो पीजीटी का एग्ज़ाम हो, चाहे वो कॉलेज कैडर हो, या फिर जो है आपका Allied हो, एच एस मेंस हो, उन सब के लिए हम हिंदी की एक जो है वो एक सीरीज़ लेकर के आ रहे हैं। और जितना भरपूर सहयोग आप लोगों का मिलेगा, मैं उतने जो है बेहतर तरीके से इसको जो है वो आपके समक्ष ला पाऊँगा। और इसलिए मैंने ये पीडीएफ में जो है लाना ज़रूरी समझा, क्योंकि एक ऑथेंटिसिटी और दूसरा जो है वो एक क्लियर कट जो है कंसेप्चुअल क्लियरिटी जो है वो इसमें हमें मिलेगी। तो ये सीरीज़ हम शुरू कर रहे हैं, ठीक है। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की ये सीरीज़, और उम्मीद है आप लोगों का सहयोग और प्यार जो है वो इसके लिए मिलेगा। हाँ, मैंने जो बुक जो है वो जिसको जो है मैंने बेसिक शुरू करवाना है, इससे जो है वो एक समझ डेवलप हो गई और उसके बाद जो है वो फिर कोई अदर कॉम्पिटिटिव की ज़रूरत वैसे पड़ती नहीं है। अगर आपके बेसिक क्लियर हैं तो फिर आपको जो है वो कोई भी और बड़ी बुक पढ़ने की आवश्यकता नहीं होगी। तो संधि होती क्या है, इसमें संधि व्यवस्था की बात की गई। संधि क्या होती है? शरणागत की रक्षा, एग्जाम्पल दिए गए, शरणागत की रक्षा करनी चाहिए, यहाँ शरणागत है, उसका प्रसन्नता से स्वागत और यथोचित सत्कार करना चाहिए। यथोचित यहाँ पे संधि की गई है। बेंच पर नागरिकों से घिरे सज्जन, ये सज्जन जो है ये भी संधि है, विराजमान थे। सन्यासी के मन से दुर्भावना जाती रही, तो ये दुर्भावना भी जो है दोस्तों ये भी संधि है, ठीक है। तो पहले वाक्य में जो शरणागत है ना दोस्तों, शरणागत शब्द जो है शरण धन आगत, मतलब शरण प्लस आगत से बना है। तो शरण के अंत का अ और आगत के आरंभ का आ जो है वो मिलकर जो है बन गया है, ठीक है। जो आरंभ का आ मिलकर बन गया है, इसमें दो शब्दों, दो स्वरों आ और आ प्लस आ के मिलने से जो है वो संधि हुई है। तो इस तरह से आपको दो व्यंजनों के बीच के होती हुई, जो दो स्वरों के बीच होती हुई संधि देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे जो है वो शरणागत जो है वो जैसे इसका अ और ये आगत का अ जो है वो मिल करके आ बन रहा है, इस तरह की ये संधि बताई गई है। दूसरे वाक्य में हमने यथोचित पढ़ा था। यथोचित शब्द जो है, यथोचित शब्द यथा तत् प्लस उचित जो है वो इससे जो है वो बना है।
यथा प्लस उचित के योग से बनाया है और यथा के अंत का जो अ है और उचित के आरंभ का जो उ है वो मिलकर के ओ बन जाता है, ठीक है। यथा के जो यथा के आरंभ का जो अ है और उचित के आरंभ का उ जो है वो मिलकर के ओ बन जाता है। यहाँ दो स्वरों अ और उ के मिलने से जो है वो संधि हुई है। तो इस तरह से जो है वो यथोचित जो है वो हमें देखने को मिलता है। कई जगह पे एज it is पूछ लिया जाता है यथा ये यथोचित और सज्जन तो प्रीवियस एग्जाम्स के अंदर आए हुए भी है। और देखो ये आपके इंट्रोडक्शन के पार्ट में ही आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तीसरे वाक्य में सज्जन शब्द जो है, सज्जन शब्द सत और धन, सत धन ज जो है, सत धन जन के योग से बना है। सत के, सत जो अलंत होता है ना तो उसको आधा पढ़ते हैं। सत के अंत का त और जन के आरंभ का ज मिल करके ज बन जाता है। ज मतलब जो है, ज आधा ज और एक पूरा ज बनता है। यहाँ दो व्यंजनों त और ज के बीच में संधि हुई है तो ये व्यंजन संधि हुई। और इस तरह से आपको ऑप्शन नंबर जो वाक्य नंबर तीन हमने जो पढ़ा था वो भी हो गया। चौथे वाक्य में दुर्भावना शब्द दिया गया था। दुर्भावना में क्या है कि दुर्भावना दू धन भावना, धन मतलब प्लस को धन पढ़ते हैं संस्कृत के अंदर, तो हम लोगों ने वैसे ही पढ़ा है, कई लोग प्लस पढ़ते हैं, दो प्लस भावना, तो इस तरह से इसका दुर्भावना हो जाएगा, ठीक है। दू में विसर्ग से पहले ऊ स्वर आता है, विसर्ग से पहले जो है वो कौन सा स्वर आता है, ऊ स्वर आता है। और भावना के आरंभ में भाव वर्ण आ रहा है, अतः विसर्ग का र होकर दुर्भावना शब्द बना है। यहाँ विसर्ग भी भा के साथ संधि हुई है, तो इस ये इस तरह से हमारा जो है वो फोर्थ जो है वो वाक्य जो हमने पढ़ा उसमें जो शब्द दिए गए थे चारों के कंप्लीट कर लिए हमने। इसमें हमने सारी टाइप की संधियां भी देख ली है। अब हम लोग जो है कुछ और उदाहरणों से स्पष्ट करते हैं। बोलते हैं कि ध्वनियों के पास पास आ जाने से, ध्वनियों के पास पास आ जाने से उनके मिलने पर जो परिवर्तन या विकार उत्पन्न होता है, विकार होता है, उसे ही संधि कहते हैं। ये तो परिभाषा होगी, ठीक है। संधि युक्त शब्दों को अलग-अलग करने की प्रक्रिया को Sandhi Vichhed भी कहते हैं। तो ये आपको दो अलग-अलग चीजें हैं जो देखनी है। एक होता है संधि, जैसे ये मिल करके जो आगे बनाया आपने वो हो गया संधि, ठीक है। और एक होता है जैसे एक शब्द को हमने अलग अलग कर दिया तो ये Sandhi Vichhed हो गया, ठीक है। अब हम लोग जो है पहले संधि विच्छेद पढ़ेंगे, फिर संधि करेंगे इनकी, है ना, ठीक है, क्योंकि हमारे चैप्टर का नाम ही जो है वो संधि व्यवस्था हम लोगों ने करनी है यहाँ पे पूरी। अब हम एग्जाम्पल से आराम से पढ़ेंगे, ठीक है। शरणागत जो है एक आपके पास वर्ड दिया गया है, कौन सा वर्ड है? शरणागत। शरण धन आगत जो है वो इसका संधि विच्छेद होगा। यथोचित यथा धन उचित जो है वो इसका संधि विच्छेद होगा। सज्जन <clears throat> जो है इसका जो संधि विच्छेद होगा, सत धन जन जो है, धन मतलब प्लस जो है वो जन, ये वो जो है वो क्या रहेगा, सज्जन का संधि विच्छेद रहेगा। दुर्भावना, दु धन भावना, ये दुर्भावना है, इसका जो ये संधि विच्छेद रहेगा। तो अब हम लोग जो है वो इसका नेक्स्ट देखते हैं कि संधि के भेद कितने होते हैं, ठीक है। ऊपर के उदाहरणों पर फिर विचार करना है। शरणागत शब्द में दो स्वरों अ धन आ में संधि हुई है, अतः ये स्वर संधि है। मतलब दो स्वरों के बीच में जब संधि होती है तो उसको हम स्वर संधि कहते हैं। दो स्वरों के मिलने से जो परिवर्तन या विकार होता है उसे स्वर संधि कहते हैं। सज्जन शब्द में दो व्यंजनों का त और ज का योग हुआ है, अतः ये व्यंजन संधि है, ठीक है। आपको याद रखना है, एक पढ़ी हमने स्वर संधि और एक पढ़ी हमने व्यंजन संधि, ठीक है। अब आपको जो है इसमें ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। जब आप पेपर जो है एग्ज़ाम जो है कंडक्ट देने लगेंगे तो उस समय आपको ये बेसिक चीज़ें समझ में आ जाएंगी। क्या होगा कि जो आपने स्वर संधि पढ़ी है उसमें दो स्वरों का मेल होता है, जिसमें जो है दो व्यंजन लाइक त और ज का मेल हो रहा है तो उसमें जो है व्यंजन संधि है। यहाँ ये नहीं जाना है कि आ कैसे हो गया, ओ कैसे हो गया, ये हम आगे चल के सीखने वाले हैं। फिलहाल ये देखना है कि स्वर और स्वर, स्वर संधि, स्वर और व्यंजन, व्यंजन संधि। अब आगे देखते हैं। जगदीश, जगदीश में जगत के त और ईश के ई में संधि होकर त का रूप द हो जाता है। बोला कि जगदीश किसी का नाम है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि एक जो हमने लास्ट का त उठाया और जो है ईश का जो है वो ई उठाया तो संधि में होकर के ये त का जो रूप है, ठीक है, ई से संधि होकर के त का जो रूप है वो द हो जाता है। तो क्या हो जाएगा, जगत धन ईश का जो है वो जगदीश हो जाएगा। द और ई मिलकर दी बन जाता है, ठीक है। ये भी व्यंजन संधि है, ठीक है। पहले शब्द के अंत में यदि व्यंजन हो, पहले शब्द के अंत में यदि व्यंजन हो और दूसरे शब्द के आदि में, ठीक है, दूसरे शब्द के आदि में व्यंजन या स्वर हो तो दोनों के मिलने से जो परिवर्तन होता है ना, उसे व्यंजन संधि कहते हैं। तो ये परिभाषाएँ तो आपको रटना रटना नहीं, समझना पड़ेंगी, ठीक है। अब संधि कहते हैं तो उसे ही जो है व्यंजन संधि कहते हैं। दुर्भावना शब्द में विसर्ग, विसर्ग का मेल जो है वो भा से हुआ है तो उसे दूधन भावना जो है वो हम कहेंगे दुर्भावना। अतः ये विसर्ग संधि है। विसर्ग का किसी स्वर या व्यंजन के साथ मेल होने पर, विसर्ग का किसी स्वर या व्यंजन से मेल होने पर जो परिवर्तन होता है उसे विसर्ग कहते हैं। संधि के तीन भेद होते हैं दोस्तों, स्वर संधि हमने देख ली, व्यंजन संधि देख ली और विसर्ग संधि देख ली। अब हम जो है वो और विस्तार पूर्वक जो है वो आगे चलेंगे। तो स्वर संधि के अंदर हम लोगों को कुछ नियम जो है वो याद रखने होते हैं। नियम क्या है? नियम अनुसार देख, देखो जैसे नीचे नियम अनुसार एक जो है वो संधि दी गई है, हमारे पास एक शब्द दिया गया है। नियम प्लस अनुसार क्या बन जाता है? नियम अनुसार। यहाँ क्या हो रहा है? अ प्लस अ का जो है वो आ, मेल होकर के अ बन जा रहा है, ठीक है। शंकराचार्य, शंकर धन आचार्य जो है आचार्य, यहाँ अ और आ का मेल हो रहा है तो भी अ बनता, मतलब जो है वो आ, आ बनेगा, ठीक है। यथा धन अर्थ, यथार्थ, ठीक है। ये भी आपको क्वेश्चन हमें आ सकते हैं। यहाँ पे तो जो है वो आपको एक रूल्स की तरह दिए गए हैं। तो अ अगर आगे है और अ पीछे है तो भी अ बन जाएगा, आ बन जाएगा, ठीक है। विद्याधन आलय विद्यालय, तो यहाँ पे भी जो आ और आ का जो मेल हो रहा है तो भी आ ही बनेगा। तो ये आपको याद रखना है स्वर संधि में। इन उदाहरणों में हम देखते हैं कि अ प्लस अ, अ प्लस आ, अ, आ प्लस अ और आ प्लस आ मिलकर के आ ही बनते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखने वाली इसमें बात होगी। नियम क्या है? पहले शब्द के अंत में अ या आ हो और दूसरे शब्द के आरंभ में अ या आ हो तो उन्हें, तो इनमें संधि होकर के आ हो जाता है। क्लियर? रवि धन इंदर, क्या दिया गया है? अब हम रूल नंबर टू पढ़ रहे हैं। रवि धन इंदर, धन मतलब प्लस, ठीक है। रवि प्लस इंदर जो है वो रविंदर बनेगा। कैसे? यहाँ पे ई और ई का जो है वो <clears throat> मिलान हो रहा है तो ई जो बड़ी ई है वो बन रहा है, ठीक है। और मुनि धन ईश जो है उसमें क्या हो रहा है कि ई प्लस ई का जो है वो मिलान हो रहा है, तो संधि हो रही है आपस में, तो भी बड़ी ई बन रहा है। शचिंदर, शचिधन इंदर जो है वो सचित प्लस इंदर जो है वो शचिंदर बनेगा, ठीक। इसी तरह क्या हो रहा है यहाँ पे नदी धन ईश नदीश, ये भी आपको इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं, ठीक। अब इन उदाहरणों में हमने क्या देखा, देखा कि ई प्लस ई का जो मेल हो रहा है या फिर ई प्लस ई का मेल हो रहा है, ई प्लस ई का मेल हो रहा है, तो भी हमें क्या देखने को मिल रहा है, ई ही देखने को मिल रहा है। तो रूल नंबर टू हमारा क्लियर हो गया। नियम क्या बोलता है? नियम बोलता है पहले शब्द के अंत में यदि ई या ई हो तो दूसरे शब्द के आरंभ में ई या ई हो तो दोनों को मिलकर के जो है वो स्वर संधि हो जाती है और ई हो जाता है, बड़ी ई मतलब छोटी और बड़ी का होता है ना फंडा, ये देख लेना आप, ठीक है। नेक्स्ट रूल नंबर थ्री है हमारे पास, इसमें क्या बोला गया है, सुधन उक्ति। क्या बोला गया है? सुधन, धन मतलब प्लस, ठीक है। आपने इसको एडजस्ट कर लेना है क्योंकि मैंने वैसे ही पढ़ा तो मुझे वही वही याद रहेगा, ठीक है। सुधन उक्ति, सु प्लस उक्ति जो है वो सूक्ति बनता है। इसमें क्या हो रहा है, छोटा ऊ और बड़ा ऊ का जो है वो क्या हो रहा है, संधि हो रहा है। फिर वो मिलकर के क्या बन रहे हैं, बड़ा ऊ बन रहा है, ठीक है। तो लघु धन उत्तर क्या बनेगा, लघु उत्तर। तो इसमें भी क्या है, ऊ धन छोटा ऊ और बड़ा ऊ, छोटा ऊ और छोटा ऊ मिलकर के बड़ा ऊ बन रहा है, ठीक है। इन शब्दों में ऊ प्लस ऊ मिलकर के ऊ बनते हैं, ठीक है। नियम क्या कहता है, नियम कहता है कि पहले शब्द के अंत में यदि ऊ या ऊ हो और दूसरे शब्द के आरंभ में ऊ या फिर जो है छोटा ऊ हो तो दोनों स्वरों को मिलकर के जो है वो संधि हो जाएगा और बनेगा बड़ा वाला ऊ, ठीक है। ये ध्यान रखना है, नियम ध्यान रखना है और कंफ्यूज नहीं होना है। जब आप बार बार प्रैक्टिस करोगे ना तो ईजिली हो जाएगा। अभी इतना नहीं है कि इतना नियम दिया गया है तो कैसे याद रहेगा, जब आप प्रैक्टिस करोगे तो बहुत ईजिली जो है वो आप इनको कर पाओगे, ठीक है। ध्यान दे दें कि ऊपर के सभी उदाहरणों में समान स्वरों का योग हुआ है। आगे के उदाहरणों में हम असमान स्वरों का देखेंगे। कहने का तात्पर्य क्या है दोस्तों, अभी तो हमने क्या देखा, ई प्लस ई हो गया, ठीक है। फिर हमने देखा कि अ प्लस अ हो गया, ठीक, या फिर ऊ प्लस जो है वो बड़ा हो गया। इस तरह से हमने देखा। यहाँ तो थे समान स्वर, अब हम देखेंगे कि असमान स्वर जैसे जो है वो असमान स्वर होंगे तो किस तरह से जो है वो संधि बनेगा।
अभी जैसे ऊ प्लस जो है, ऊ प्लस जो है ई का मिलान हो जाए तो क्या बनेगा, तो ये चीज हम अब देखने वाले हैं, ये भी स्वर संधि में आएगा। शुभ धन इच्छु शुभेच्छु, ठीक है, यहाँ पे अ प्लस ई का जो है क्या हो रहा है, मिला मेल हो रहा है, तो ये क्या बन रहा है, ये जो है वो ए बन रहा है, ठीक है। नरधन ईश नरेश, ठीक है, नरेश में क्या हो रहा है, अ प्लस ई का मेल हो रहा है तो ए बन रहा है, ठीक। आपको ध्यान देना है कि क्या जो है वो विकार उत्पन्न हो रहा है। महाधन इंद्र में क्या हो रहा है, महेंद्र, ठीक है, यहाँ पे भी क्या हो रहा है, विकार उत्पन्न हो रहा है, आ प्लस ई का मेल हो, अ, ई का मेल हो रहा है तो भी ए ही बन रहा है, ठीक है। महाधन ईश महेश, अधन बड़ी ई का मेल हो रहा है, बड़ा और बड़ी ई का मेल हो रहा है तो ए बन रहा है, ठीक। आपको इस तरह से ध्यान देना पड़ेगा इस चीज़ पे। इन शब्दों में अ प्लस ई, अ प्लस बड़ी ई, आ प्लस छोटी ई और आ प्लस बड़ी ई मिल करके ए ही बनते हैं, तो जब आप प्रैक्टिस करोगे तो इजीली कर पाओगे, ठीक बात हो गई। नियम क्या बोलता है, पहले शब्द के अंत में यदि अ या आ हो तो दूसरे शब्द के आरंभ में ई या फिर बड़ी ई हो तो दोनों स्वरों में संधि हो करके ए हो जाएगा, ठीक है। ये बात आपको समझनी पड़ेगी। ओके, नेक्स्ट हम क्या देख रहे हैं, स्वर। स्वर क्या होता है, तो स्वर में है हम लोगों ने देखा कि सर्व जो है, अब हम पांच देख रहे हैं, तो सर्व धन उत्तम, अब क्या हो रहा है, अ प्लस उ के अंदर जो संधि होकर के ओ बन रहा है, तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। महाधन उत्सव महोत्सव, तो इसमें आ धन उ मिल करके ओ बन रहे हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। इन शब्दों में क्या होता है, अ प्लस उ, अ प्लस उ, ठीक है, आ बड़ा वाला, ठीक है, तो ये मिलकर के भी ओ बनाते हैं। नियम क्या कहता है, नियम कहता है कि पहले शब्द के अंत में यदि अ या आ हो, दूसरे शब्द के आरंभ में उ या फिर जो है वो बड़ा उ हो, तो भी क्या होता है, दोनों स्वरों की संधि होकर के हो जाएगा आपका विकार उत्पन्न और वो होगा ओ। ठीक बात हो गई। अब हम नेक्स्ट देखते हैं, सिक्स वाला देखते हैं। सिक्स में क्या बोला गया है, हम जो है आज स्वर संधि जो है वो कंप्लीट करेंगे और स्वर संधि के बाद हम लोग फिर जो है वो नेक्स्ट में क्या करेंगे, व्यंजन संधि करेंगे, ठीक है। आ, अभी हमने क्या देखा, ब्रह्म ऋषि, ठीक है, तो इसमें हम लोगों ने क्या देखा था, तो सर्वोत्तम तो हो गया था, सर्वधन उत्तम सर्वोत्तम, महाधन उत्सव महोत्सव हो गया। नेक्स्ट हम देख रहे हैं ब्रह्मधन ऋषि, तो ब्रह्म ऋषि हो जाएगा इस, इसका, ठीक है। यहाँ पे अ और री का मेल होकर के अर बन रहा है, ठीक है, ब्रह्म ऋषि, ठीक है। महर्षि, महर्षि महाधन ऋषि जो है वो मिलकर के क्या हो रहा है, धन मतलब प्लस कर लेना, ठीक है। इसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ, बट क्योंकि आपने इतने समय तक एक इस तरीके से पढ़ा है तो वो जो है वो वैसे ही दिमाग में आएगा, ठीक है। क्योंकि हमने हिंदी भी संस्कृत वाले से पढ़ना सीखा है तो ये ऑटोमेटिकली ये चीज़ें संस्कृत में भी संधियाँ होती है, ओके। ब्रह्मधन ऋषि ब्रह्म ऋषि, महाधन ऋषि महर्षि, यहाँ पे क्या हो रहा है, अ का मेल री से हो रहा है, आ का मेल री से हो रहा है, तो भी अर ही बन रहा है, तो ये ध्यान देने वाली बात होगी आपके लिए, ठीक है। नेक्स्ट हम क्या देखते हैं, नियम क्या बोलता है कि पहले शब्द के अंत में यदि अ हो या फिर आ हो तो दूसरे शब्द के आरंभ में री हो जाता है। क्या हो जाता है, री हो जाता है, ठीक है। दोनों स्वरों की संधि होकर के अर हो जाता है, ये ध्यान देना है, ठीक है। मत धन ऐक्य मत ऐक्य, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है, अ और ए का मेल, बड़ी ए का मेल हो रहा है, ए का मेल हो रहा है, तो ये ए बन जाएगा, मतलब बड़ी ए बन जाएगा, ठीक है। सादा धन एव सदैव, ठीक है। तो यहाँ पे बड़ी ए बन जा रहा है, तो आपको क्या करना है, कोई भी हो आगे तो उसके बाद जब ए बन रहा है तो ए बन जाएगा ये, ठीक है, मतलब विकार उत्पन्न होके ए हो जाएगा, ठीक है। मत धन, जैसे यहाँ पे अ है, यहाँ पे भी आ है, ठीक है। अ और आ किससे मिल रहे हैं, ए और आई, आई और ए से, ठीक है। तो मतैक्य और सदैव जो है वो इसका हो जाएगा संधि करके, ठीक है। नियम क्या बोलता है, शब्दों में अ प्लस ए और आ प्लस ए मिल करके ए बन रहे हैं, ठीक है। नियम कहता है कि पहले शब्द के अंत में अ और आ हो और दूसरे शब्द के आरंभ में ए या फिर ए हो तो दोनों स्वरों की संधि होकर के ए बड़ा वाला हो जाएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, वन धन औषधि, क्या बोला गया है, वन औषधि, ठीक है। वन धन औषधि वन औषधि, यहाँ पे अ और ओ का मेल हो रहा है तो औ बन रहा है, ठीक है। परम धन औषध परमौषध, परम धन औषधि क्या हो जाएगा, परमौषध हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अ और औ का मेल होकर के औ बन रहा है, ठीक है। अ और ओ का मेल करके भी औ बन रहा है, तो विकार उत्पन्न हुआ कि नहीं हुआ, हो रहा है ना विकार उत्पन्न। आपको क्या करना है, ये विकार ही जो है वो देखना है क्या बनता है, वो चीज़ आपके लिए फाइंड आउट करने वाली होती है। इन शब्दों में अ प्लस ओ और ओ, अ प्लस ओ के मिलने से औ बनता है, तो ये चीज़ देखनी है।
पहले शब्द के अंत में अ या आ हो और दूसरे शब्द के आरंभ में ओ या फिर औ हो तो दोनों स्वरों की संधि होकर के औ हो जाता है। ओके, क्लियर हो गया आपको। नेक्स्ट हम देखते हैं अधिधन अक्ष, अध्यक्ष, ठीक है। यहाँ भी क्या हो रहा है, ई प्लस अ का मेल हो रहा है, ठीक है। अ प्लस ई का मेल होगा तो कुछ और बनेगा, ई प्लस अ का मेल होगा तो कुछ और बनेगा। अब थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो रहा है, ठीक है, हो रहा होगा ना, क्योंकि हम इजी से एडवांस की तरफ जा रहे हैं। ओके, इति धन आदि इत्यादि, इसमें भी क्या हो रहा है, अ प्ल-, ई प्लस अ का मेल हो रहा है तो या बन रहा है। ओके, अति धन उत्तम, अति प्लस उत्तम, अति उत्तम, ठीक है, अति उत्तम क्या हो रहा है, ई प्लस उ का मेल हो रहा है तो यू बन रहा है। यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन है, आपको ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। अभिधन उदय में क्या हुआ, अभ्युदय, ई प्लस उ का मेल हुआ और यू बना, क्लियर। प्रतिधन एक, प्रत्येक, तो प्रतिधन एक, प्रत्येक, प्रति प्लस एक, प्रत्येक, ई प्लस ए का मेल हुआ तो ये, ये बन गया, ठीक है। तो आपको ये चीज़ें जो है वो ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, ये आपको अगर नहीं है तो दोबारा से सुन सकते हैं आप इस चीज़ को। ओके, तो इनमें क्या हो रहा है कि हम क्या देख रहे हैं, इन शब्दों में ई प्लस अ का मेल होने से य बनता है, ई प्लस अ का मेल होने से या बन रहा है, ई प्लस उ का मेल होने से यू बन रहा है, ई प्लस ए का मेल होने से ये बन रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको बेसिकली समझनी है, यहाँ पे ये रूल है, ठीक है। अब नियम क्या बोल रहा है कि पहले शब्द के अंत में ई या ई हो तो दूसरे शब्द के आरंभ में ई या ई हो को छोड़ करके कोई अन्य स्वर हो तो ई ई बदलकर य हो जाते हैं और दूसरे शब्द के पहले स्वर का योग य के साथ हो जाता है। क्या बोला, पहले शब्द के अंत में यदि ई या फिर ई हो, बड़ी ई हो या छोटी ई हो, दूसरे शब्द के आरंभ में, ये वाला, ठीक है, आरंभ में ई या ई या फिर ई हो, ई या फिर ई, इन दोनों को छोड़ करके कोई अन्य स्वर आता है, ठीक है, तो ई और ई स्वर बदल करके य हो जाते हैं, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। पहले स्वर का योग य हो जाएगा, क्लियर। अगर नहीं क्लियर है तो रिफ्रेश करके दोबारा से सुनो, ठीक है, आपको समझ में आ जाएगी ये चीज़, क्लियर। अब आपको क्या करना है, रूल नंबर टेन देखना है। क्या बोला है कि सुधन आगत स्वागत, ठीक है, सुधनागत स्वागत की जो संधि विच्छेदी किया है, दिया गया है यहाँ पे। यहाँ पे क्या हुआ है, उ प्लस अ का जो है वो मिलन हुआ है और विकार उत्पन्न हुआ वा, ठीक है। अनुधन शास, अनुधन एशन क्या हुआ कि अन्वेषण, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ, उ प्लस ए का जो है वो मिलन हुआ, विकार उत्पन्न हुआ वे, ठीक है। इंपॉर्टेंट है दोनों, मैंने लगाया भी हुआ है। इन शब्दों में अ प्लस उ प्लस आ से वा बना, उ प्लस ए से वे बना, ठीक है। अब हम रूल देखते हैं कि रूल क्या कहता है। रूल कहता है कि पहले शब्द के अंत में यदि उ या फिर बड़ा उ हो और दूसरे शब्द के आरंभ में छोटा उ और बड़ा उ को छोड़ करके कोई भी अन्य स्वर हो तो उ या फिर उ के स्थान पर ब हो जाएगा। ये होगी आपकी संधि कंप्लीट, व्यंजन संधि, सॉरी स्वर संधि। अब आपको क्या करना है, दो संधियां और है जो हम आगे वाले चैप्टर में करेंगे। तो thank you so much, आपसे उम्मीद है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और जो है सब्सक्राइब भी करेंगे ताकि हम इस पूरी सीरीज को जो है वो ऐसे ही मोटिवेशन के साथ कंप्लीट कर पाएँ। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत दोस्तों।